हेलो गाइस, स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। इसमें हम बात करने वाले दो इंपॉर्टेंट शेयर्स जो पिछले जो ये जो दो तीन दिन थे इसमें बहुत अच्छा परफॉर्म किए। छोटे शेयर है, हंड्रेड रुपीज़ के अंडर वाले शेयर से, और जिन्होंने परफॉर्म किया है अच्छे से, जो बड़े उनके बारे में। पर उसके पहले अमेरिका का सेशन देख लेते। अमेरिका का सेशन अगर देखते हो तो इसमें बहुत ज़्यादा हमें उतार चढ़ाव दिख रहा है। यहाँ पे हम अभी एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। अगर ये यहाँ से हम ड्रॉ करते तो ये एक सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा इसके लिए। ये एक ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए अमेरिका के बाजार जा रहे हैं, तो हम इस हिसाब से भी ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे हम स्टॉप लॉस रखेंगे और उस हिसाब से हम इंडियन मार्केट को जज करेंगे। अमेरिकन मार्केट वॉलेटिलिटी दिखी है हमें मंडे के दिन में, हमारे मार्केट में भी वॉलेटिलिटी दिख सकती है। अभी करंट सिनारियो अगर मैं देखता हूँ तो फिलहाल नेगेटिव एट पे यूएस थर्टी कैश ट्रेड कर रहा है, तो एसजीएक्स निफ्टी शायद slightly negative to flat open होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है हमारे मार्केट में। तो ये रही पहली बात। अब हम बात करेंगे दो स्टॉक, उसमें से पहला होगा तमिलनाडु पेट्रो। तमिलनाडु पेट्रो देखो पिछले कुछ दिनों से इसने परफॉर्मेंस दिया है बहुत बढ़िया। आपका इसमें स्टॉप लॉस होना चाहिए 84.14 है तो हम 80 रुपीज़ का स्टॉप लॉस रखेंगे यहाँ पे, 80 रुपीज़ का स्टॉप लॉस। और इसमें हम फर्स्ट टारगेट, अभी इसमें फर्स्ट टारगेट रखेंगे हम एक सौ पंद्रह रुपए का। एक सौ पंद्रह रुपए का क्यों? क्योंकि ये जो गैप छोड़ा है इसने इधर, ये जो गैप छोड़ा है ये फिल करने के लिए आएगा, तो 115 का हम टारगेट रखेंगे। यहाँ से पंद्रह रुपए आपको मिल सकते हैं। नाइन्टी नाइन रुपीज़ फिफ्टी फाइव पैसे पे अभी ये ट्रेड कर रहा है। अगर मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव ओपन होता है तो इसमें हम नीचे की तरफ भी बाइंग कर सकते हैं with this stop loss of eighty rupees. तो ये एक पहला ट्रेड होगा, शेयर होगा जिस पे आपको नजर रखना है। मैंने आपको लेवल्स बता दिए हैं, 115 का टारगेट, वन वन फाइव का टारगेट और इसका स्टॉप लॉस हम रखेंगे एटी रुपीज़ का एसएल रखेंगे। ये हो गए तमिलनाडु पेट्रो के लेवल्स। अब बढ़ते हैं हम अपने सेकेंड शेयर के पास जिसका नाम है H S C L. H S C L की जो ये मूवमेंट है ये बहुत ज़्यादा आ चुकी है। मैं कहूँगा फ्रेश एंट्री इसमें अवॉइड करनी है, पर फ्रेश एंट्री मतलब जो नॉर्मल ट्रेडर्स है उन्होंने फ्रेश एंट्री अवॉइड करनी है, पर ये एक इसके लिए रेजिस्टेंस लेवल है eighty five rupees forty five forty eight पैसे। एट्टी फाइव रुपीज़ फिफ्टी पैसे के ऊपर अगर ये क्लोजिंग देता है मंडे के दिन, समझो मंडे के दिन क्लोजिंग देता है इसके ऊपर, तो हम ट्यूसडे को इसमें एंट्री ले सकते हैं with the stop loss of eighty rupees ठीक है ना? हमारा स्टॉप लॉस ये लेवल का होगा। एटी रुपीज़ का हम रखेंगे इसमें एसएल जो कि एक प्रॉपर मेरे हिसाब से एक प्रॉपर लेवल आ सकता है एटी रुपीज़ का हम स्टॉप लॉस रखेंगे ये। एंट्री लेंगे एटी फाइव के ऊपर तो आपकी रिस्क हो गई फाइव रुपीज़ की। एचएससीएल में। एचएससीएल का अगर मैं लॉन्ग टर्म भी चार्ट देखता हूँ तो इसमें देख सकते हो आप, ऊपर से गिरावट, फिर कंसोलिडेशन कंसोलिडेशन के बाद ये बॉक्स का ब्रेकआउट जो कि बहुत बढ़िया पैटर्न था ये हमारे लिए। यहाँ इसका जैसे ही ब्रेकआउट दिया है, शेयर ने परफॉर्म किया है ऊपर की तरफ़, अभी ब्रेकआउट दे दिया है। तो एक्चुअली इसमें एंट्री लेवल यही थी, ये जो 64 से 60 लेवल थी, यही एंट्री लेवल थी इसके लिए। अब इसने ब्रेकआउट दे चुका है ये वीक में, पूरे वीक में देखो सिक्सटी रुपीज वाला 82 हो गया, इसने हाई लगाया एटी फोर रुपीज का। तो इसमें ऑलरेडी मूवमेंट आ चुकी है, तो इसमें छोटे ट्रेडर्स को फंसना नहीं है। थोड़ा जो मैंने आपको लेवल्स दिए उस लेवल्स को रिस्पेक्ट करते हुए ये ऊपर जा रहा है, तो वही लेवल्स पे ट्रेड करना है आपको।